तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल career point और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं।
एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel career point पर। आज का हमारा टॉपिक है भी percentage का पार्ट नंबर 3, जिसमें हम करेंगे भी स्टूडेंट बेस्ड क्वेश्चंस, जिसमें हम क्या होते हैं भी स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल्स होती हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हम आज percentage के अंदर करेंगे। इसकी 5-6 टाइप बैठती हैं। देखिए भी पहली टाइप क्या है, इसमें आएंगे भी हमारे जो उत्तीर्ण वाले होते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया गया अभी आपकी स्क्रीन में दिख भी रहा होगा आपको। अनुज ने क्या है, परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 36% प्राप्त अंक प्राप्त करने थे। बेसिक है बिल्कुल। पहला क्वेश्चन क्या है अभी, कितने अंक प्राप्त करने थे उत्तीर्ण के लिए? 36%। और मिले कितने भी उसने कितने अंक प्राप्त किए? 24% अंक प्राप्त किए। प्राप्त अंक कितने हैं अभी? 24%। और फेल कितने अंकों से हुआ? फेल कितने अंकों से हुआ अभी? 9 अंकों से क्या वो फेल हो गया। पूर्णांक प्राप्त कीजिए, मतलब पूर्ण अंक कितने हैं वो हमें ज्ञात करना है। देखिए भाई, उत्तीर्ण होने के लिए कितने हैं? 36% चाहिए। प्राप्त अंक कितने हैं? 24 और 9। पहले इस क्वेश्चन का हम बेसिक करते हैं। बेसिक हम सिर्फ एक क्वेश्चन का करेंगे और उसका टाइप क्या है उस टाइप के क्वेश्चन को हम ट्रिक से करेंगे भी। पहला है, अब हमें क्या कर लिया, माना प्राप्त अंक कितने हैं भी, जो हमारे प्राप्त अंक है वो कितने हैं? एक्स। अब क्या है भी, अगर मैं करूं x का 24% में 9 जोड़ दूं, x के 24% में 9 जोड़ दूं तो वो कितने होंगे? x के 36% के बराबर होंगे ना। क्यों? क्योंकि पास होने के लिए कितने चाहिए? 36। और उन्हें वो उत्तीर्ण ही है। अगर इसको 9 अंक मिल जाते तो ये भी उत्तीर्ण हो जाता, अगर इसको 9 अंक में और मिल जाते तो ये उत्तीर्ण हो जाता, बराबर हो जाते दोनों अंक। तो क्या होगा भाई, देखिए x, अब क्या कीजिए, x x वालों को एक साइड कर लीजिए। 9 बराबर है x plus 36, sorry x into 36% और माइनस x into कितना होगा अभी 24%। हम percentage नहीं खोलेंगे इसमें, percentage बाद में करेंगे भी ओपन। क्या हो जाएगा, x common 36 में से 24 घटा देंगे भी, कितना आ गया, 4 में से 2 गया, 6 गया 2, यानी कितना आ गया 12%। यानी x का 12% कितना है अभी 9, x का 12% 9 है, तो x कितना आ जाएगा अभी 9 गुणा 100 बटे 12। 12 का हम क्या कर देंगे अब percentage, यहां आके अब क्या कर देंगे, percentage को हटा देंगे, कितना बन गया भाई बटे में 100। आर पार गुणा करेंगे तो कितना होगा 900 बटे 2, 3 पे काटिए, 3 3 9, 3 चौके 12, 25, तो कितना आ गया उत्तीर्ण अंक, कितने आ गए टोटल 25% आ गए। आया समझ में भी क्या किया हमने, ये बराबर क्यों रखे। अब यहां पे कंडीशन अगर आपको ये समझ में आ गया तो ये क्वेश्चन आपके लिए बिल्कुल आसान है। क्या है अभी ये बराबर क्यों रखे हमने, क्योंकि उसके 24% मिले थे और 9 अंकों से फेल हुआ। अगर उसको 9 और मिल जाते तो वो क्या हो जाता, पास हो जाता। और पास के लिए कितनी चाहिए, 36% अंक चाहिए हमें, तो वो आ जाएगा हमारा एक्स वाला एक साइड, यहां हमारा इसका क्वेश्चन का आंसर आ गया। ट्रिक देखिए भी कैसे है, ट्रिक भी सिंपल सी ऐसी है भी। क्या कीजिए, जितने उत्तीर्ण हैं और उनमें से प्राप्त अंक हैं, देखिए उत्तीर्ण कितने हैं 36%, प्राप्त अंक कितने हैं 24। अब कितना अंतर आ गया उत्तीर्ण होने में के लिए, वो देखिए 12% का, और अंकों में कितने का रहा, 9 का। यहां लिखिए प्राप्त, सॉरी उत्तीर्ण, और यहां पे कितना अभी हमारा प्राप्त। अब उत्तीर्ण होने में अंतर कितने percent का रहा, 12% का। वो 12% किसके बराबर है, 9, तो एक किसके आ गया 9/12 गुना 100 आ जाएगा। वही आ गया इसका 3/4, 4 से ये कट गया तो कितना आ गया अभी 75 हमारा क्या आ जाएगा इसका राइट आंसर आ जाएगा। ये था अभी ट्रिक्स। दूसरा क्या है, इसी टाइप का क्वेश्चन क्या आता है अभी, ये देखिए इसी टाइप का एक और क्वेश्चन क्या आता है। एक कॉलेज में सॉरी परीक्षार्थियों ने 30 अंक प्राप्त किए और वह कितने 85 अंकों से क्या रहा, उत्तीर्ण रहा। कितने हुए भी प्राप्त अंक उसके 30%, और फेल कितने से हुआ, फेल अंक कितने भी 85%, 85 आ गए भी। दूसरा विद्यार्थी ने क्या कहा, क्या किया भी, उसे 44 अंक तो प्राप्त हुए, और यहां पे अंक कितने भाई 34 अंकों से ज्यादा प्राप्त हुए, जो प्राप्त अंक उनसे कितने ज्यादा हुए भी, उत्तीर्ण अंकों से 34% ज्यादा प्राप्त हुए। तो कुल प्राप्त अंक ज्ञात कीजिए और न्यूनतम अंक भी ज्ञात कीजिए। कुल अंक भी बताने हैं और जो हमारे न्यूनतम अंक मतलब पास होने के लिए है वो भी बताना है हमें। देखिए कैसे करना है इसको। सबसे पहले बेसिक, इसका भी एक इसका करते हुए माना अंक कितना है, कुल अंक, कुल अंक कितने हैं भाई, x, कुल अंक x है। अब देखिए अगर इसको मिले 30%, x का 30% मिला और उसमें क्या है 85 अंक मैंने जोड़ दिए, उसको ज्यादा दे दिए, मतलब जो जितने से वो फेल हुआ मैंने उसको दे दिए, तो वो क्या पास हो जाएगा। अगर ये वाला है x को मिले 44%, अगर मैं इसके काट लेता हूं 34 अंक, इसके क्या कर लेता हूं 34 अंक काट लेता हूं, तो ये क्या है पूरा पूरा पास होगा, जिसको हम डी बोलते हैं भाई, पासिंग डी, वो आएगी पूरी पूरी। अब देखिए क्या हुआ, दोबारा बता दे एक बार, इसको कुल अंक में से 30% मिले, मैंने उसको क्या है ग्रेस दे दी 85 अंक की, तो वो क्या है हमारी पासिंग डी पे आ गया, पास हो जाएगा ये भी। और एक बच्चे को मिले 44%, मैंने उसके क्या कर लिए, लिखाई के 34 अंक काट लिए, तो वो भी क्या आ गया, डी पे आ गया। अब दोनों डी पे, इसका मतलब क्या है, दोनों बराबर आ गए, वही हमने यहां काम किया अभी। तो अब कीजिए कितना आ गया यहाँ पे 3/10x plus 85 बराबर है कितना आ गया अभी 44 बटे कितने पे कटा, 2 पे। चलो वैसे कैसे रख लेते हैं, काटते नहीं ताकि इजीली सोल्व हो जाए। तो कितना आ गया 30x बटे 100 प्लस 85 बराबर है 44x बटे 100 बराबर है माइनस 34। अब संख्या एक तरफ कीजिए और x वाले एक तरफ, 44x minus 44x बटे 100 माइनस 30x बटे 100 बराबर है कितना हो गया अभी 34 और प्लस 85। ये इस साइड आगे प्लस का और माइनस का हो साइड कितना आ गया भाई हमारा 10 100 एलसीएम 44 माइनस 30x ये आ गया बराबर है 85, 5 और 4 9, 8 और 3 कितना हो गया भाई 11। यहां पे कितना बचा अभी 14x बटे 100 बराबर है 119। x का कितना आ गया भाई 119 गुणा 100 बटे 14, 7 पे काटे 2 पे 2 से 14 50, 17 7 119, कितना आ गया भाई 17 7 119, 0 की 0 और 17 5 85। ये हमारे क्या हो गए भाई इसके कुल अंक आगे भी, कुल अंक आगे भी। अब देखिए कुल अंक आए, अब अगर हमें प्राप्त अंक निकालने हैं मतलब उत्तीर्ण अंक निकालने हैं तो वो कैसे निकालेंगे, 885 अंक हैं, उनमें से क्या हो गया उसको भाई कितने चाहिए पास होने के लिए। अब इसने पासिंग percentage तो कितने से अभी इसका 30% निकालिए, 850 का 30% निकाल लेंगे और उसमें क्या कर देंगे भी 85 जोड़ देंगे तो हमारे उत्तीर्ण अंक निकलाएंगे। क्या पूछा, न्यूनतम अंक पूछा अभी हमें, न्यूनतम अंक पास होने के लिए, तो क्या होगा 850 का 30% निकालेंगे और 85 जोड़ देंगे, ये आ गया भाई कितने आ जाएंगे हमारे 8 और 5, 5 के 15 पावर 1 3 8 24 और 1 25 प्लस 85 5 5 10, 8 और 5 13 और 1 14, 1 340। तो कुल पास अंक कितने हैं अभी 340। इसी का अगर percentage निकालना पड़े तो 340 बटे 850 गुणा 100, बहुत लंबा क्वेश्चन बन जाएगा 20 साइज से, इसलिए हम इसको किससे करेंगे भी निकाल लीजिए percentage आप कितनी आएगी, कमेंट कीजिएगा इसकी percentage कितनी आएगी, मतलब पासिंग अंक की हमारी percentage कितनी बनेगी। ट्रिक से देखिए भी कैसे करना हमने, ट्रिक से बिल्कुल एक लाइन का क्वेश्चन है। देखिए अंक, यहां तो हम लिखेंगे प्रतिशत और यहां करेंगे अंक।
प्रतिशत कितनी दी है भाई, 30% अंक दिए हैं और 85 से वो क्या हो गया, फेल हो गया, यानी फेल हुआ तो माइनस का। उसके बाद कितने अभी 44% अंक प्राप्त किए और कितने 34 अधिक किए। अब इनको क्या कर दीजिए, बड़ी में से छोटी संख्या घटा दीजिए, बड़ी में से क्या कर दीजिए छोटी संख्या। 44 में से 30 गया, 14% बचा, और ये क्या हो जाएंगे माइनस, ये माइनस माइनस का किसका हो जाएगा प्लस का, तो 34 प्लस 14 कितने हो गए भी 119, तो 14 का है 14% 119 के बराबर, तो एक कितना हो गया भाई 119 गुणा 100 बटे 14, कट के कितना आएगा भाई 7 पे, यहाँ पे सॉरी 2, तो कितना काट ले, कितने में कटेगा 7 पे, 7 दूनी 14, 7 एकम 7, 7 49, 17 100, कट गया भाई, तो कितना आ गया 2 पे 50, तो कितना आ गया 300 0, 17 पंजा 850, वही हमारा कितना आ गया भाई 850 इसका क्या आ गया। अगर हमें निकालना है उत्तीर्ण अंक, अब उत्तीर्ण अंक निकालने भी, उत्तीर्ण के लिए कितना चाहिए वही करेंगे 885 का 30% और उसमें क्या निकाल देंगे भी हमारा इस टाइप से आया समझ में भाई। 885 का कितना हो जाएगा, अगर percentage निकालने 85 से है तो कितना भी कुल प्रतिशत देखिए 885 कितने से आया, तो एक का कितना आ जाएगा, ये हमारा इस तरीके से निकल आएगा। नेक्स्ट देखिए भाई, अगर आपको निकालना तो वही निकालेंगे 885 का 30 बटे 100 प्लस में कितना आ जाएगा 85, इस तरीके से 1 0 से 1 0, और वही हमारा क्या आ जाएगा जो पीछे वाला आंसर आया था वही हमारा इसका 385 करीब करीब, हाँ 385 के आसपास इसका क्या आएगा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए भाई, इसी टाइप का एक दो क्वेश्चन और करते हैं। क्या कहा अभी इसी टाइप का एक क्वेश्चन, चलिए देखते हैं। चलो दूसरा टाइप करते हैं भाई, आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए दे देंगे भी इसी टाइप से दो चार क्वेश्चन आपको लिंक में मिल जाएगी पूरी पीडीएफ भी, इन इसके प्रैक्टिस सेट आपकी पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उनकी प्रैक्टिस कीजिएगा। हम सिर्फ स्टूडेंट के जो टाइप हैं, हमारे 5-6 टाइप हैं, टॉपिक वाइज निकालेंगे हम percentage को, क्योंकि percentage एक बहुत लंबा चैप्टर है अभी, कम से कम इसमें बनते हैं अभी हमारे 17-18 टाइप बनते हैं, 17 से 18 टाइप बनते हैं percentage के। वो हम हर रोज एक या दो निकालेंगे, तो ये 5 या 6 वीडियो जाएंगी 20 की percentage की, ताकि आपको इजीली समझ में आए। नेक्स्ट देखिए भी, एक परीक्षा में छात्र ने 180 में से 30 अंक प्राप्त किए, 150 में से कितने अंक प्राप्त करने होंगे कि दोनों में से 50% अंक प्राप्त हो। देखिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ भी जाता है कई बार। 180 में से कितने प्राप्त हुए भी 30, 150 में से कितने प्राप्त होंगे कि दोनों में से उसे कुल 150, 150 में से अंक निकालने उसको कि उसको कुल कितने प्राप्त होंगे, जो हमारे कुल प्राप्त अंक कितने होंगे 330 में से उसको कितने मिले, 50% अंक मिले। 330 में से कितने मिले भी, 50% अंक मिले। अब देखिए क्या हुआ, 30 तो मिल गए उसको प्लस एक्स, 80 में से 30 मिले, 30 प्लस कितना होगा ये प्राप्त अंक हमने 150 में से कितने मान लिए, एक्स बराबर है कितना आएगा भाई 330 का 50% अंक, 330 का 50%, तभी उसको 50% अंक मिलेंगे भी। सॉरी यहां पे 30% है भी, हाँ सॉरी 30% अंक मिले उसको 180 में से। तो हम इसको कैसे निकालेंगे बेसिक में से, तो 180 का 30% प्लस 150 में से भी कितने मिले भी, x बटे 100% बराबर है कितने भी, 330 में से 50 बटे 100%। क्या मिला भाई, 330 में से भी 50 बटे 100% मिला। अब यहां पे जीरो कट गया, 18 36 18 54 प्लस 150 15 बटे 10 यानी कितना हो गया अभी 3 बटे 5 एक्स, 3 बटे 2, 5 3 15 5 3 बटे 2 एक्स बराबर है कितना हो गया भाई 1 0 से 1 0, 1 0 से 1 0, 3 5 15, ऐसे 3 5 15 और 1 165, 3 बटे 2 एक्स बराबर है कितना हो गया अभी 165 माइनस 54, तो कितना आ गया 1 6 में से 1 और यहाँ पे कितना आ गया 1, 111, तो कितना आ गया भाई 3 बटे 2 एक्स। तो x का मान कितना आ गया भाई 111 गुणा 2 बटे 3, 3 पे काटिए 3 3 9 बच गए 2, 3 7 21, तो कितने अंक मिले भाई इसको 7 दूनी 14, इसलिए 3 दूनी 6 1 7। कितने प्रतिशत अंक लेने पड़ेंगे उसको 150 में से 74% अंक उसे प्राप्त करने पड़ेंगे। अगर उसे क्या है भी कुल जो औसत अंक है वो कितने लेने हो, 50% उसे प्राप्त करने हो तो। ठीक है अभी इस टाइप से अगर आपको सीधा करना है तो कैसे करेंगे, 150 का x प्रतिशत बराबर है 350 गुणा 50 बटे 100 माइनस, अब बस ये स्टेप काट ये कर दीजिएगा, यहां से स्टार्ट, ये ट्रिक, ये हिस्सा इसका क्या बन जाएगा, ट्रिक ही बनेगा भाई। इसकी ट्रिक भी यही है और बेसिक भी यही है भी। आपको ट्रिक ये इस तरीके से याद करनी है। इसकी ट्रिक थोड़ी सी ज्यादा ही डिफिकल्ट बनती है, थोड़ी सी अटपटी ही बनती है। कंफ्यूजन की बजाय आप इसको किससे करेंगे, बेसिक से ही करें तो बेटर रहेगा। इसकी ट्रिक थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, इसको आप बेसिक से ही करें, क्योंकि ट्रिक में आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी percentage निकाल के वही बात आएगी, मतलब आपको करना वही है लेकिन स्टेप मिसिंग है उसमें। इससे अच्छा आप इसको बेसिक से ही करें तो बेटर रहेगा। नेक्स्ट है भी क्या है, 80 प्रश्नों में से एक विद्यार्थी परीक्षार्थी ने 60 प्रश्नों के 80 प्रश्न है, क्या है भाई 80 प्रश्न है, 80 में से क्या किया, 60 प्रश्नों के उत्तर उसने 60 प्रश्नों में से 75% सही कर दिए। 60 में 60 प्रश्नों में से कितने किए, जो पहले 60 प्रश्न सही किए उसमें से उसके कितने हैं, 75% सही हैं। बाकी बचे क्वेश्चनों को कितना प्रतिशत सही करे कि उसे कुल कितने मिले भाई, 80% अंक मिले। कुल कितने मिले भाई, 80% अंक मिले। अब देखिए इसको कैसे करेंगे भाई। अब कुल अंक क्वेश्चन कितने भी 80, 80 में से सोल्व कितना किया 60, 60 का 60 अंक, 60 सोल्व कर दिए, 60 का कितना होगा भाई 75% मिल गया उसको, 60 में 75% मिल गया। बाकी कितने बचे भी 20%। तो 20% का कैसे निकालेंगे हम, 20% का हमें x% निकालना है, 20 मिले, क्वेश्चन 20 है ना, तो उसका x% निकालना है कि क्या हो भी 80 का हमें कितना मिले, 80% मिले। देखिए बेसिक क्या होगा इस क्वेश्चन का, वही माना 20 बचे हुए क्वेश्चनों में से, बचे प्रश्नों में से हल सही प्रश्न कितने हैं, x प्रतिशत, कितने भी x प्रतिशत है हमारा। तो हम कैसे निकालेंगे, 60 में से x बटे 60 में से कितने 75% है, ठीक है भी, प्लस 20 के x प्रतिशत बराबर है कितना होगा 80 का 80%। तो कितना होगा अभी यहाँ पे 25 या 75, 25 चौका 100, 15 चौके 60, तो कितना होगा अभी 15 तिये 45 प्लस 1 0 से 1 0, 2 5 10, तो कितना आ गया 1/5x बराबर है कितना आ गया 1 0 से 1 0, 1 0 से 8 8 64, 1/5x बराबर है कितना आ गया अभी 64 माइनस 45, कितना आ गया 14 में से 5 गया 9, यहाँ पे कितना बचा 1 19, तो x बराबर कितना होगा 1 19 गुणा 5, 5 नहीं 22 और पावर 4, 5 एकम 5 और 4, तो कितने प्रतिशत हल करने पड़ेंगे उसको भाई 95% उसको क्या करने पड़ेंगे, जो बचे हुए 20% है वो 95% सही करने पड़ेंगे। आया समझ में भाई, इसका ये क्वेश्चन इस टाइप से हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए भाई क्या है, एक विद्यार्थी ने एक संख्या को 5/3 की बजाय किससे गुणा कर दिया, 3/5 से गुणा कर दिया, तो उसके उत्तर में गलती प्रतिशत ज्ञात कीजिए। क्या करनी हमने, उसके उत्तर में गलती प्रतिशत बतानी है कितनी होगी। अब देखिए क्या है, 5/3 से गुणा कर दिया, चलिए इसको हम मानते क्या है, माना मानने की तो हमें अगर संख्या का अंतर दे रखा हो तो होता निकल आता सीधा। हमें कितना करना है, 3/5 से गुणा किया, गुणा कितने से किया, 3/5 से, 5/3 से करना था, सॉरी 3/5 से गुणा कर दिया उसने। तो हमें वो क्या बताना, उसके उत्तर में गलती प्रतिशत बतानी है, ना कि वो संख्या बतानी है। हमें क्या बताना है, उत्तर में गलती प्रतिशत बताना है। तो क्या कीजिए, जो नीचे वाला है हर का क्या लीजिए, एलसीएम, हर का क्या कर लीजिए, एलसीएम लीजिए, ताकि ये पूरी पूरी क्या बन जाए, पूर्ण संख्या बन जाए हमारी। क्या बन जाए, पूर्ण संख्या। तो क्या बनेगा, हर का एलसीएम 3 पंजे, तो हमने 15 से गुणा कर दिया ऊपर नीचे, 15 से गुणा कर दिया तो ये कितनी बन गई भी, 5, पंजो पंजो 25, और कितना है अभी 5 3 15, तो कितना हो गया 9। अब मान लिया अगर हमारी संख्या 15 थी तो उसको 5/3 से गुणा करें तो कितना होता, 25 उत्तर सही आता हमारा, सही उत्तर होता। अब कितने से किया, 3, ये हमारा क्या आया, गलत उत्तर। अब उत्तर में गलती प्रतिशत ज्ञात करनी है तो इनका क्या करना पड़ेगा, अंतर निकालना पड़ेगा भाई। अंतर निकालिए, 25 में से 9 गया 16 बटे किस पर किसका है हमें सही उत्तर से, और गुणा में कितना हो गया 100, तो 25 चौका 100, तो 16 चौका 64। तो कितने प्रतिशत गलती है उसके उत्तर में भी, 64% उसका उत्तर क्या है, गलत आया पहले उत्तर की बजाय। उत्तर सही उत्तर यह होता, उत्तर कितना है 9, तो कितने प्रतिशत की गलती की उसने उत्तर में, 64% उसका गलत, पहले वाली संख्या से उत्तर गलत है।